देखो, सर्वत्र और सर्वदा अन्वय से भगवान सर्वत्र हैं, अन्वय से भगवान सर्वत्र हैं और व्यतिरेक से भगवान सर्वदा हैं। अन्वय से भगवान सर्वत्र हैं और व्यतिरेक से भगवान सर्वदा हैं, क्योंकि सर्वत्र सर्वदा है ना। तो सर्वदा तब कहा जाएगा कि क्योंकि सृष्टि ये जो बनी है ये तो सर्वदा नहीं है, क्योंकि माया की ही सत्ता सर्वदा नहीं है। माया तो तब तक है जब तक बोध नहीं हो जाता है। जिस दिन बोध हो जाएगा उस दिन माया की सत्ता समाप्त हो जाएगी। इसलिए हमारे यहाँ महात्मा लोग इस बात को बहुत जोर देकर के कहते हैं, माया भी अनादि है और परमात्मा भी अनादि है। माया भी अनादि है और परमात्मा भी अनादि है, किंतु बात यह है माया, माया अनादि अनंत नहीं, शांत है। और जो भगवान है वह अनादि और अनंत है। भगवान का कभी अंत नहीं होता है। इसलिए अन्वय व्यतिरेकाभ्याम यस्यात् सर्वत्र सर्वदा। ये सृष्टि आप माया के कारण दिख रही, ये नश्वर है, नष्ट होने वाली है। परमात्मा इस अन्वय के कारण सर्वत्र है, ऐसा कोई स्थान नहीं है जो न हो। और सर्वदा भी व्यतिरेक के कारण है, क्योंकि अन्वय व्यतिरेकाभ्याम यस्यात् सर्वत्र सर्वदा, इसके माध्यम से चिंतन करते रहें। एताद्देव जिज्ञास्यम, अर्थात परमात्मा ही ब्रह्म ही। यहाँ अहमेश अहम शब्द का जो प्रयोग किया गया है वही यहाँ घटा लीजिएगा। इस प्रकार से महाराज जब ब्रह्मा जी ने इनको समझाया और समझा करके कहा इसका विस्तार करने के लिए, सुखदेव जी महाराज को ये सुना रहे हैं। सुखदेव जी महाराज राजर्षि परीक्षित को, ब्रह्मा जी महाराज ने नारद जी को कहा कि इसका विस्तार करके तुम इसको सब जगह यह वर्णन करो कि सबके हृदय में भगवत प्रेम जागे। तस्मा इदं भागवतम पुराणम दशलक्षणम प्रोक्तम भगवता प्राह प्रीत पुत्राय भूतकृत। अपने पुत्रों के लिए महाराज ये दस लक्षण वाला यहाँ वर्णन किया जो श्रीमद् भागवत महापुराण सर्ग विसर्ग मनवंतर ईशानुकथा, सर्ग विसर्ग स्थान पोषण ऊति मनवंतर ईशानुकथा निरोध मुक्ति और आश्रय। वैसे विद्वानों का तो अलग अलग ढंग से मानना, आश्रय तत्व पर लोगों का विशेष आग्रह है। कई लोग आश्रय तत्व मानते हैं दसवां स्कंद को और कोई द्वादश स्कंद को भी।
वैसे तो यदि देखा जाए तो अपने बारह स्कंद हैं, दस लक्षण हैं। यदि प्रथम स्कंद और द्वितीय स्कंद को छोड़ दिया जाए, क्योंकि अधिकारी और साधन स्कंद हैं, तो अब बचे दस और लक्षण भी दस हैं ये तो क्रम से भी रख जाए, रखा जा सकता है, सर्ग, विसर्ग, स्थान, पोषण, मूर्ति, ये क्रम से रखा जा सकता है। किंतु हमारे महाराज जी तो कहते काहे को आग्रह, अरे जो जहाँ दिखे वहाँ स्वीकार कर लो। जहाँ सर्ग हो सर्ग सर्ग स्वीकार करो, जहाँ विसर्ग हो विसर्ग स्वीकार करो। किंतु भाई ध्यान रखिएगा, दसमस्य विशुद्धर्थम नवा नाम इह लक्षणम। ये जो नौ लक्षण आपके बनाए गए हैं, ये आश्रय तत्व को जानने के लिए ही हैं, ये दसवें को पाने के लिए हैं। अगर दस को नहीं पा पाए तो महाराज इन लक्षणों का क्या प्रयोजन है? श्रुतियों में वर्णन दसमस त्वमसि दसमस त्वमसि श्वेत केतो, दस में तुम हो। इसका हम संतों से महाराज उदाहरण के लिए रूप में सुनते हैं कि दस लोग घर से निकले मानो, अब घर से दस लोग निकले, नदी पार करनी थी। अब नदी पार करनी थी तो उसमें नदी के पार करके जब दसों पार पहुंचे तो बोले गिने कोई बह तो नहीं गया। तो सब लोगों ने गिरना प्रारंभ किया, जब गिने तो नौ ही निकले। सब गिने तो नौ, एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ। एक महात्मा तो कहते थे दसों रोने लगे बैठ के, बड़े दुखी और रोने लगे कि एक मेरा मित्र बह गया, मैं तो अनाथ हो गया, एक मेरा मित्र बह गया, हम लोग दस थे, दस थे, दस थे। अब गिना सबने किंतु नौ ही निकले। एक महात्मा मिल गए, बोले बाबरे क्या बात, तुम लोग रो क्यों रहे हो? बोले गुरुजी बड़ी समस्या है, हम लोग चले तो थे दस, किंतु नदी के प्रवाह में एक बह गया। बोले कैसे? बोले कि गिन के देखते हैं नौ ही हैं। बोले अच्छा गिनो कितने हैं? तो गिना एक दो तीन चार पाँच छः, जब नौ तक पहुंचा बोले नौ ही तो हैं। बोले तूने अपने को कहाँ गिना? अरे दसवां तू ही है भाई। यही दशा हम लोगों की है जी। नौ को गिन गिन करके भूल जाएं कि बस दसवां कहाँ गया। तो ये नौ तो महाराज जो गिनती है दूसरों की गिनती दसवें दसवें हम ही हैं। तो आश्रय तत्व ही दसवां है। आश्रय तत्व माने जिसके आश्रय, अच्छा आश्रय वही तो गिनता है, दृष्टा कौन है? दसवां ही तो गिनने वाला है, वही नौ का आश्रय है। तो जो आश्रय तत्व है वही नारायण दसवां है। इसलिए कहते हैं वर्णयंती महात्मनः श्रुते नार्थेन चांजसा।
ये बड़े बड़े महात्मा लोग इसका वर्णन करते हैं। बाद में महाराज सर्ग विसर्ग मनवंतर ईशानुकथा आदि के लक्षण बताए गए हैं। सर्ग किसे कहते हैं, विसर्ग किसे कहते हैं, मनवंतर किसे कहते हैं, ये वर्णन किया गया है इसमें, किसमें क्या वर्णन किया गया है। बाद में दस प्रकार की सृष्टि का भी वर्णन किया और कहा देखो भाई ये जो ज्ञान हमको मिला है ना, ये ज्ञान तो नारायण की परंपरा का है, और एक ज्ञान ऐसा है जो शेष की परंपरा का भी है। शेष भगवान ने जो सुनाया है वो कौन परंपरा है? बोले महाराज जो हमारे मैत्रेय महात्मा की परंपरा है। तो हमारे मैत्रेय जी महाराज के पास जाकर जो विदुर जी ने प्रश्न किए हैं, उनके जो उत्तर मिले हैं, तो कहा महाराज हमको ये सुनाइए। शौनक जी ने कहा यदा नो भवान सूत छत्ता भागवतोत्तम। ये विदुर जी महाराज के लिए संबोधन छत्ता का है। और ये महाराज कैसे हैं? भागवतोत्तम, भागवतों में बड़े उत्तम। चचार तीर्थानि भुवनस त्यक्त्वा बंधून सुदुस्त्यजान। ये जो विदुर जी महाराज परम भागवत उत्तम भागवत हैं, ये चचार तीर्थानि, ये तीर्थों में जो विचरण कर रहे थे, त्यक्त्वा बंधून सुदुस्त्यजान, त्यक्त्वा माने त्याग करके, ये त्वा प्रत्यय इसी अर्थ में, त्यक्त्वा त्याग करके, किसको त्याग करके? बोले बंधुन, बंधुओं को, घर वालों को। बंधुन माने होता है जो बांध दें अपने को जी, वही तो बंधु, जैसे बधु है वैसे बंधुन है। ये जो बांधने वाले संबंध हैं महाराज, ये सुदुस्त्यजा, ये महाराज जो घर घर आदि के परिवार आदि के संबंध है ना, इनको काटना बड़ा कठिन है, ये जल्दी कटते नहीं, सुदुस्त्यज हैं। और पता ये कैसे कैसे महाराज बंधन है? अब देखिए बंधे हैं किंतु रस्सी दिखती नहीं है। हमारे एक महात्मा है।